कठिनाइयों से भरे राह पर, कठिनाइयों से भरे राह पर, कांटों से भरे राह पर लगातार चलना पड़ता है। कामयाबी के स्वाद को चखने के लिए, बेहतर सफलता के स्वाद को चखने के लिए मेहनत की आग में जलना पड़ता है, मेहनत की आग में जलना पड़ता है। तापमान यदि सतत बढ़ता रहे, तापमान यदि सतत बढ़ता रहे तो हिमालय को भी पिघलना पड़ता है, और आंच यदि लगातार लगता रहे तो 100 डिग्री सेल्सियस पर पानी को भी उबलना पड़ता है, पानी को भी उबलना पड़ता है। दोस्तों, सफलता यदि पाना है तो उसका मूल्य चुकाना होगा, उसकी कीमत चुकानी होगी। You'll have to pay for that. जितनी बड़ी सफलता आपको चाहिए, मेहनत उतना ज्यादा करना होगा। The bigger is the success, the more labor you'll have to do. जितनी बड़ी सफलता चाहिए, मेहनत उतना करना होगा। साइकिल के दाम को देकर हम कार नहीं खरीद सकते और कार के मूल्य को चुकाकर हवाई जहाज नहीं खरीद सकते। You cannot buy an aeroplane by just paying for a car. आपको हवाई जहाज खरीदना है तो कीमत आपको इसी की चुकानी होगी, चुकानी होगी। जितनी बड़ी चीज उतनी बड़ी कीमत। ठीक उसी तरह से सफलता भी मेहनत मांगती है, सही मात्रा। अब जरा बताइए कि यदि 80 डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर को बढ़ाया जाए, आंच लगाए, आंच धीमा किए, फिर आंच लगाए, फिर आंच धीमा किए, पानी कभी उबलने वाला है? आंच लगातार बढ़ते रहना चाहिए। 100 डिग्री सेल्सियस तापमान पहुंचते ही पानी उबलना शुरू करता है। It's a universal truth. यह सत्य है। सफलता के संदर्भ में यही सत्य है कि जितनी मेहनत चाहिए उतना मेहनत करना होगा, सफलता आपकी कदम चूमेगी। सफलता को भी मेहनत कश के कदम को चूमना पड़ता है, मेहनत कश के कदम को चूमना पड़ता है सफलता को भी।
इसीलिए मेहनत कीजिए। कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि मेहनत कर रहे हैं फिर भी सफलता हाथ नहीं लग रही है। What can be the reason behind that? क्या कारण हो सकता है उसके पीछे? अब देखिए, मेहनत के पीछे भी है कि सही समय पर मेहनत, मेहनत सही समय पर किया जाना चाहिए। कहते हैं strike the iron while it is hot, strike the iron while it is hot. लोहा जब तप रहा हो, लोहा जब गर्म हो, चोट तभी मारो। लोहा जब गर्म हो चोट तभी मारो, वरना लोहा यदि ठंडा हो गया तब चोट देने से कोई फायदा नहीं। Strike the iron while it is hot. तो सफलता पाने के लिए मेहनत का सही समय का निर्धारण भी होना चाहिए। का वर्षा जब कृषि सुखानी, जब फसल सूख ही गई तब फिर बारिश का क्या फायदा। अब पछताए क्या होत जब चिड़िया चुग गई खेत। अब चिड़िया के खेत चुगने से पहले हमें सजग होना पड़ेगा, यानी वक्त से पहले हमें मेहनत करनी होगी। उसके बाद है कि सही दिशा में मेहनत। अब बताइए, सोना यहां जमीन के अंदर में सोना गरा हुआ है और हम खुदाई कर रहे हैं अपोजिट डायरेक्शन में। सोना गरा हुआ है यहां, खुदाई कर रहे हैं हम अपोजिट डायरेक्शन में, खोद रहे हैं, खोद रहे हैं, खोद रहे हैं, सोना मिल ही नहीं रहा। अब यहीं यदि खोदना शुरू कर दें तो तुरंत मिलेगा। तो डायरेक्शन सही होना चाहिए, यानी जिधर हमें जाना है उधर ही चलना पड़ेगा। जाना है किधर, जा रहे हैं किधर। You must have to go to the right direction to achieve success. You must have to labour hard in right direction. मेहनत सही दिशा में करनी होगी और है सही मात्रा में, सही मात्रा में जिसकी हम चर्चा कर रहे थे कि पानी को उबलना है तो 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर चाहिए ही चाहिए। तो सफलता पाना है तो उसके हिसाब से आपको मेहनत करना ही होगा। आप सतत मेहनत कीजिए, सही दिशा में मेहनत कीजिए, सही मात्रा में मेहनत कीजिए। आज नहीं तो कल सफलता आपके कदम को चूमेगी।